Vivek Oberoi भले ही आज एक फ्लॉप एक्टर्स की लिस्ट में गिने जाते हैं, मगर वो उन एक्टर्स में से एक है जिन्होंने नेपोटिज्म को बढ़ावा नहीं दिया। उनके फादर Suresh Oberoi Bollywood के दिग्गज कलाकार हैं। जब विवेक को पता चला कि उनके फादर उन्हें लॉन्च करना चाहते हैं तो उन्होंने अपने फादर को इसके लिए मना कर दिया और उनसे कुछ समय मांगा, ये कहकर कि मैं अपने बलबूते कुछ करना चाहता हूँ। और उन्होंने एक डेढ़ साल तक बहुत से प्रोडक्शन कंपनियों के धक्के खाए। फिर उन्हें पता चला कि राम गोपाल वर्मा कंपनी नाम की फिल्म बना रहे हैं, तो उसके ऑडिशन के लिए वो पहुंच गए। उनके पोर्टफोलियो को देखकर राम गोपाल वर्मा ने उन्हें रिजेक्ट कर दिया, कहा कि कंपनी फिल्म में जो कैरेक्टर है एक भाई का है और तुम चॉकलेटी बॉय दिखते हो। फिर Vivek Oberoi ने अपना होमवर्क किया, वो चौल में जाकर रहे, वहां के लोगों के तौर तरीके सीखे और पंद्रह दिन बाद वापस उनके ऑफिस पहुंचे। अपने फेस का चिकनापन छुपाने के लिए उन्होंने मुंह में मिट्टी मली और उसी हालत में उनसे मिले। राम गोपाल वर्मा उनके लुक को देखकर उनसे बहुत इंप्रेस हो गए और उन्हें वो रोल दे दिया। तब जाकर विवेक ने बताया कि वो Suresh Oberoi जी के बेटे हैं।